जैज जीने, मेरा नाम प्रिया जैन है, आप लोग अभी समर वेकेशन में बहार जाना चाहते हो, कई बार ट्रेन का दो दो तिन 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 का सफर रहता है, इसमें हमेशा आपको चिंदा रहती है कि मैं टिफिन में क्या ले जाओ, टिफिन में या होटल में खाना खाते हैं, या ट्रेन में खाना खाते हैं, तो फूट पैसन होने का डर रहता है, या जॉइन में इस चिंदा को दूर करने के लिए, आज आपको मैं बता रहे हूं कि मिल्क पराथा, ये मिल्क पराथा आप दो से तीन दिन तक यूज़ कर सकते हैं, इससे ना आपको कोई ना आपका स् ये मिल्क है, एक कटोरी, ये आठा है, देड़ कटोरी, इसमें आधा चम्माच, ये नमक डालेंगे, आधा चम्माच, शक्कर डालेंगे, अब अपन ये आठा इसमें दूद में मिक्स करेंगे, अब आपने दूद में आठा इस तरीके से मिक्स करना है, ताकि आप छोटी-छोटी लोईयां करके इसे चपाती या पराठा बेल सको, इसका लेयर थोड़ा आपको मोटा ही रखना है, ताकि ये खाने में सॉस्ट लगे, अब आप इसे खूल्ड करिए, अब आप इसे खूल्ड करिए, कि आप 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 कि अप्सक्राइब कि अप्सक्राइब कर देशी घी या बटर कोई भी एक चीज यूज कर सकते हैं आपकी टेस्ट के अनुसा तयार है आपका मिलक का पराठा आम की लोंजी के साथ यह आपके सफर के लिए कापी बेटा है आपके साथ्ण यह सेँ एक शष्ण नेकश चैज आपक нужно व्ली यह से भी प्सक्राइब की कि अप्सक्राइब कि लो व्हां कुछ यह से अनुछ